मैं भारत को भारती अता की मानिटा के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ बागवटी जी कहते हैं कि जब भी आप खाना खाएं दो ऐसी विरुद्ध वस्थूएं एक साथ ना खाएं जिनका गुण और स्वभाव एक दूसरे के विपरीत है अब आप कहेंगे हमें पता नहीं विरुद्ध वस्थूएं क्या हैं मैं कुछ विरुद्ध वस्थूओं की सूची बता देता हूँ डिटेल सूची तो बागवटी जी ने बताई है एक सो तीन वस्थूएं है जो एक दूसरे के एक दम खिलाफ है जैसे सबसे पहली वस्थू उन्होंने बोली है प्याज और दूद्ध दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन है दूद्ध और प्याज साथ में खाया तो बीसियों बीमारी आने ही वाली है सबसे ज़्यादा बीमारी आएंगी त्वचा की आपको सुराइसिस होगा आपको एकजीमा होगा आपको खाज होगी आपको खुजली होगी अगर प्याज दूद्ध साथ में खा रहे हैं तो कभी भी ना खाए इसी तरह से वो कहते हैं कि कटहल जैक फूट दूद और जैक एक खटी चीज तो आपकी बनाई होई है एक खटी चीज भगवान की बनाई होई तो भगवान की बनाई होई खटी चीज है दूद के साथ जानी दुश्मन है बागवट जी ने बहुत साल रिसर्च करके बताया एक ही खटा फल है जो दूद के साथ खाएं वो है आवला आ बाकी कोई फल जिसमें खटा पन है वो दूद के साथ ना खाए। आम भी आम अगर खटा है तो दूद के साथ ना खाए। मीठा है तब ही खाए। मीठा आम एकदम मीठा आम पका हुआ आम उसी को दूद के साथ खा सकते। एक और उन्होंने गिना है। कभी भी शहद और घी एक साथ ना खाएं दुनिया का सबसे खराब जहर है ये इसी तरह से उड़त की दाल और दही गलती से भी साथ में ना खाएं उड़त की दाल दुई दल में सबसे खतरनाक है उड़त की दाल उड़त की दाल के बारे में जितनी भी researches भ़ारत में होई है वो ये कहती है कि ये दालों की राजा है इसलिये ये अकेला ही kхायें इसके साथ दही नहीं खा सकते उडट ki दाल के साथ तो कहते हैं उडट ki दाल भरपूर खायें मना नहीं है लेकिन अकेली खायें और बाकी जो दाले हैं अरहर की दाल है मून की दाल है लेकिन कोई मजबूरी में खाना है तो उपाई मैंने बताया था कि दही गरम खरके खाएं बने दही में भगहार लगा के खाएं ताकि तासीर गरम हो जाए उसकी या मठा गरम करके खाएं तासीर उसकी गरम हो जाएं लेकिन मेरी आपको विनमर बिंती है उड़त की दाल के साथ तो बिलकुल न दही खाएं न मठा काएं बगारा हुआ भी नहीं खाएं बागवट जी कहते हैं कि चले गई नहीं मैंने एक दिन कहा कि चलो खा के देखते हैं बागवट जी ने का ना खाएं खा के देखें क्या होता है शरीर को तो मैंने खा लगूं उड़त की दाल और दही उड़त की दाल तो 100% 6-8 महीने में हर्टटेक आई जाएगा इसका मतलब माताओं बहनों से हाथ जोड़कर निवेदन है दही बड़ा कभी भी नहीं क्योंकि दही बड़ा में उड़त की दाल का बड़ा अगर है तो दही बिलकुल नहीं अग उड़त की दाल का बड़ा सीधे चटनी से खा सकते हैं दही से नहीं और अगर शादी बिया है आपके घर में तो मीनू बनाते समय ध्यान रखे हैं कि महमानों को उड़त की दाल का बड़ा और दही ना फरूसें और अतिती देवता है उसको जहर ना खिलाएं